Brought to you by Infinix.
आज पगली उदास है, इसके इन्फिनिक्स स्मार्टफोन्स की सेल मिस हो गई ना। अरे पगली टेंशन मत ले, इन्फिनिक्स स्मार्टफोन्स पे आ रही है सेल फिर एक बार। पगली सेल अभी बाकी है।
Netanagri में आज हम बात करेंगे ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री Rishi Sunak के बारे में। खूब रीलें बन रही हैं झोंक के, कोई उनका टीका दिखा रहा है, कोई गैया को खाना खिलाती हुई तस्वीर दिखा रहा है, कोई उनकी पत्नी जो ट्रे लेके आ रही हैं वो खुर्जा से पॉटरी गई थी या किसी और जगह से, इस पर चर्चा कर रहा है। और वो सारे व्हाट्सएप जोक्स तो चल ही रहे हैं कि हिंदुस्तान का बदला आजादी के पचहत्तरवें साल में आदि इत्यादि। पर इस सारी चकल्लस से दूर हमें लगा कि कुछ गंभीर चर्चा होनी चाहिए विद्वानों के साथ इस बात पर कि Rishi Sunak की पॉलिटिक्स क्या है। गीता, हिंदुस्तान में जो पॉलिटिकल बयानबाजी हुई वो तो हमने खूब देख ली है ना, कि लगान से लगान तक बधाइयां ये वो, पर असल में भारत और ब्रिटेन के रिश्ते अभी कहाँ खड़े हैं, थोड़ा सा आप उस ट्रेड डील के बारे में विस्तार से बताएं।
हमेशा से भारत के साथ या किसी के साथ भी डील करने में थोड़े इंटरनल हैं, थोड़े इनवर्ड लुकिंग है। तो ये फ्री ट्रेड अग्रीमेंट क्यों फंसा हुआ था? काफ़ी सारे पॉलिसीज हैं Immigration पर्टिकुलरली को लेकर, वीजाज को लेकर, जहां पर शायद Rishi Sunak की सरकार भी बहुत स्ट्रिक्ट होने वाली है और कंजर्वेटिव पार्टी ही काफ़ी स्ट्रिक्ट होता है। सोशलिस्ट लीनिंग वाला जो Labour Party है वो पावर में नहीं है। अगर आप देखें टैक्स कट्स जो Liz Truss ने किया वो अमीरों के लिए किया था। Rishi Sunak भी कहीं ना कहीं अपने कंस्टिट्यूएंसी को तो केटर करेंगे ही ना।
हम्म।
और एफटीए एफटीए की अगर बात करें तो अपने पहले दिन जब उन्होंने प्राइम minister क्वेश्चन सेशन में ऑलरेडी कह दिया, और उनके अपॉइंटमेंट्स को देखिए Saurabh, Suella Braverman ने रेजिग्ने अपने रेजिग्नेशन से पहले बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया था कि इंडियंस overstay the visas और एफटीए हो नहीं पाएगा जब तक ये प्रॉब्लम सुलझ ना जाए।
गीता, एक सेकंड रोकूंगा, जो विद्वज्जन पहली बार ये नाम सुन रहे हैं, Suella Braverman एक नेताजी हैं, नेत्री हैं यदि भाषा में लिंग का ठीक तरीके से ख्याल रखा जाए।
जी।
और जो पिछली प्रधानमंत्री थी मोहतरमा Liz Truss, उनकी कैबिनेट में वो मंत्री थी, उनका इस्तीफा हुआ था। उनके बारे में ये बात बार बार दोहराई जाती है कि वो खुद एक प्रवासी मूल से आती हैं, मतलब उनके पुरखे भी माइग्रेट हुए थे, लेकिन अभी जो उनकी पॉलिसीज हैं वो इस तरह से हैं कि ब्रिटेन को अब बाहरियों के लिए इस तरीके से दरवाजे खोलने बंद करने चाहिए, अपने हितों की चिंता करनी चाहिए। ये कंजर्वेटिव पार्टी का भी इस मामले में सख्त स्टैंड रहता है, लेकिन Suella Braverman का खास तौर पर। प्लीज कंटिन्यू।
बिल्कुल, Suella Braverman हो चाहे वो प्रीति पटेल हो, जितने भी एक्चुअली Indian origin या एशियन डिसेंट जैसे परवेज साहब ने कहा आ, के लोग हैं वहां पर कंजर्वेटिव पार्टी के हैं और उनके लिए पार्टी और देश पहले है सौरभ।
जी
वो कोई भारतीय और या भारत के लॉयलिस्ट नहीं है, वो अपने देश के लॉयलिस्ट तो क्यों नहीं होना चाहिए?
नहीं, उनको ब्रिटेन का ही लॉयलिस्ट होना चाहिए क्योंकि वो वहीं के नागरिक हैं, वहीं के नेता हैं।
बिल्कुल क्यों नहीं होना चाहिए?
बिल्कुल।
तो अगर उनको प्रॉब्लम्स हैं Immigration से, देखिए अगर ये Labour Party होता तो पॉलिसीज में बहुत फर्क होता, लेकिन क्योंकि ये कंजर्वेटिव्स हैं, इनके पॉलिसीज हमेशा थोड़े हॉकिश रहे हैं बॉर्डर कंट्रोल, Immigration, इमिग्रेंट्स को लेकर।
हम्म।
तो आप इनके स्टेटमेंट सुन लीजिए। सबसे पहले दिन उन्होंने Suella Braverman ने किसी और वजह से रेजिग्नेशन दिया था, क्योंकि उन्होंने ईमेल्स में ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी कर दिया था, तो उनको पद से इस्तीफा देना पड़ा।
हम्म। ये कुछ कुछ वैसे ही था क्या जैसा हिलेरी क्लिंटन पर भी इल्जाम लगा था?
Kind of somewhat like that.
हाँ, somewhat like that.
Parvez साहब ज्यादा बता सकते हैं, लेकिन somewhat like that.
We'll we'll go to that. हाँ,
तो जब उन सवाल पूछा ऑपोजिशन ने कि आपने Suella Braverman जिसका इतना बड़ा ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी है, and you guys talk about national security, nationalism पर था प्रॉपर, बिल्कुल Rishi Sunak से प्रॉपर, I mean हाँ, सवाल पूछा गया।
ये Rishi Sunak से सवाल पूछा गया। दर्शक इस बात का ख्याल रखें कि और देशों के मुकाबले ब्रिटेन में प्रधानमंत्री एक नियत दिन हर हफ्ते संसद में जाता है और विपक्ष के लोग उससे सवाल पूछते हैं और प्रधानमंत्री को उन सवालों का वहां पर मौजूद रहकर जवाब देना होता है।
<laughs>
और
और इतना ब्रिलियंट था सौरभ वो पहला सेशन, परवेज साहब और हर्ष ने तो देखा ही होगा, इतना ब्रिलियंट था क्योंकि वो रिटॉर्ट्स जो है ना, एक 42 ईयर ओल्ड यंग मैन, हाँ, जिस तरीके से रिटॉर्ट कर रहा था उसको देखने में बड़ा मजा आया।
हम्म हम्म
क्योंकि जब इन्होंने तो सुएला पे जब ऑपोजिशन ने कहा कि देखिए नेशनल सिक्योरिटी का ब्रीच था, आपने इसे वापस कैसे रीअपॉइंट कर दिया, तो खड़े होके बोला उसने कि ना केवल मैं इनको सपोर्ट करता हूं, मैं जानता हूं कि ये क्राइम और Immigration पे ज्यादा रोक लगाएँगी आप लोगों से ज्यादा, क्योंकि Labour Party को ये लोग वैसे ही सोशलिस्ट लीनिंग, लेफ्टिस्ट लीनिंग मानते हैं, हाँ, you know, गरीबों की चिंता करने वाले टाइप।
तो सुएला पे क्या कहा उन्होंने? फिर से मंत्री बना दिया, ढीले टाइप के। हाँ।
तो उन्होंने कहा कि इन तुम लोगों से ज्यादा, आप लोगों से ज्यादा ये ख्याल रखेगी कि क्राइम और Immigration बॉर्डर कंट्रोल पे ज्यादा जो कंट्रोल कर पाए वो ये कर पा कर सकती है, इसलिए मैंने इन्हें रीअपॉइंट किया।
हम्म हम्म
Suella Braverman को रीअपॉइंट करना अपने में एक बहुत बड़ा मैसेजिंग है कि नई दिल्ली कितनी अपसेट थी उनके स्टेटमेंट से, स्टेटमेंट को लेकर, लेकिन बावजूद उसके उनको रीअपॉइंट, ऑफ कोर्स अपसेट थी।
स्टेटमेंट है, बिल्कुल। नई दिल्ली अपसेट थी, जरा इसके बारे में बताइए डिटेल में।
क्यों? क्योंकि जब ये स्टेटमेंट आया उसके बाद फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली जी जी जी, तो उन्होंने ये कहा कि यूनाइटेड किंगडम बहुत सारे ऐसे वेस्टर्न देश हैं, यूरोप और अमेरिका, जहां पर काफ़ी सारे लोग जाते हैं और वीज़ाज, लीगल वीज़ाज लेके जाते हैं, लेकिन वीज़ा जब वीज़ा का पीरियड ख़त्म हो जाता है तो overstay करते हैं इलीगली।
वो स्टेटमेंट डिटेल में बता दीजिए, एफटीए और Immigration को लेकर जो Suella Braverman ने दिया था।
यूके में ऐसे बहुत प्रॉब्लम्स हैं। अमेरिका में there is a famous saying कि न्यूयॉर्क में, न्यूयॉर्क पहुंचते ही हडसन रिवर में अपना पासपोर्ट फेंक दिया जाता है और इलीगल इमिग्रेंट्स बन जाते हैं। चाहे वो, हम नहीं कह रहे हैं कि बस भारतीय हैं, डेवलपिंग नेशंस में देखिए सौरभ गरीबी बहुत है, लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज बहुत हैं, तो आप लोगों को समझना होगा कि अगर कोई यहाँ से जा रहा है, अपना देश, अपना ज़मीन, अपना घर छोड़ के कोई जा रहा है किसी भी देश में, तो प्रॉब्लम्स इंटरनल है, अपने हैं, फाइनेंशियल है।
हम्म
एनी विच वे जब वहाँ चले जाते हैं तो overstay करते हैं वीजा। तो Suella Braverman का स्टेटमेंट था एज home secretary कि भारतीय सब जितने इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उसमें सबसे ज्यादा जो अपने वीजास को overstay करते हैं वो भारतीय हैं, और इसीलिए अगर एफटीए में सबसे बड़ा स्टम्बलिंग ब्लॉक कोई हो सकता है वो ये मुद्दा है, Immigration और ओवरस्टेइंग इलीगल इमिग्रेंट्स का।
कि भारत और ब्रिटेन फ्री ट्रेड एग्रीमेंट तो कर लें, लेकिन ये जो वीजा बीतने के बाद भी गैर कानूनी है, क्योंकि आप एक मियाद तय हो रही है।
हाँ, तो इसीलिए नहीं हो पाएगा।
हाँ
हाँ, इसीलिए डील नहीं हो पाएगा, उन्होंने ये कह दिया था।
जी,
तो ये भारत को बहुत ही ज्यादा अपसेटिंग लगा, और मतलब उनके लिए काफी अपसेटिंग था। तो इसके दो दिन बाद एमईए की ब्रीफिंग थी और एमईए की ब्रीफिंग में उन्होंने कह दिया कि देखिए जो उन्होंने कहा, whatever she said is her perspective.
एक जी। वो जो बागची साहब आते हैं, अरिंदम बागची जी, हैं?
जी बिल्कुल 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 एमईए स्पोक्स पर्सन, लेकिन उन्होंने कहा कि जो उन्होंने कहा कहा आ, आ, हमारे लिए फ्री ट्रेड अग्रीमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है और जानना जरूरी है कि एक you know एक मुद्दे की वजह से फ्री ट्रेड अग्रीमेंट रुक नहीं सकता।
हाँ जी। हम्म
लेकिन इंटरनली ये जाहिर सी बात है, इंटरनली उन्होंने ऑफिशियली नहीं कहा, लेकिन इंटरनली भारत काफी अपसेट था और इसी वजह से अगले दिन ही Liz Truss के आ, आ, तब फॉरेन सेक्रेटरी और अब भी फॉरेन सेक्रेटरी है जेम्स क्लेवरली ने इमीडिएटली रिस्पॉन्ड करते हुए कहा ऐसा कुछ नहीं है, पॉलिटिकल विल दोनों की तरफ, दोनों साइड में है ताकि एफटीए जल्द से जल्द कंक्लूड हो।
हम्म
ये देखिए एफटीए भारत के लिए नहीं सौरभ, यूके के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है, जैसे परवेज साहब ने कहा।
हाँ, ब्रेग्जिट के बाद उनकी भी हालत खराब है।
बिल्कुल
ये जब सवाल हुआ तो लोगों ने कहा कि साहब एक तरफ तो Rishi Sunak इंटेग्रिटी की बात कर रहे थे और दूसरी तरफ उन्होंने एक ऐसी महिला को या एक ऐसे राजनीतिज्ञ को, पॉलिटिशियन को home secretary बना दिया जिसपे कई आरोप लगे थे और उसमें एक आरोप ये था कि जिसकी सुरक्षा को जिससे खतरा पैदा हो सकता था कि एक ईमेल जिसको नहीं जानी थी उसको भेज दिया आपने और वो कॉन्फिडेंशियल ईमेल थी। होम ऑफिस यानी कि गृह मंत्री के यहाँ से अगर ऐसी को पोस्ट गलती से किसी और के पास चले जाए, उस तरह का मामला, गोपनीय मामला।
बिल्कुल।
तो इस पे बात ही हुई कि ये उन्होंने बहुत गलत हरकत की Rishi Sunak ने। कुछ लोगों ने यहाँ पे उसको इस नजर से देखा कि Rishi Sunak <laughs> कोई पसंद नहीं करते Suella Braverman को, इसलिए कि वो तो हमेशा से उनके खिलाफ हो रही थी और हर इलेक्शन में कहीं ना कहीं वो दूसरों का साथ दे रही थी। शायद Suella Braverman के का जो कैबिनेट मंत्री का जो पीरियड है उसे छोटा करने के लिए और छोटा करने के लिए उन्होंने उनको मंत्री बना दिया, इसलिए कि अब ये आरोपों से घिरी रहेंगी। ये एक्सट्रीम राइट विंग है कंजर्वेटिव पार्टी का, जिसको Suella Braverman रिप्रेजेंट करते हैं। उसको कमजोर करने का एक तरीका तो ये है कि उसको पार्टी से आप मतलब सत्ता से बाहर निकाल दीजिए, यानी कि कैबिनेट से बाहर कर दीजिए। लेकिन वो Rishi Sunak खतरा मोल नहीं ले सकते, क्योंकि वो तो खुद ही दावा करते हैं कि भाई मैं तो राइट विंग का आदमी हूँ, हम मतलब मतलब लेफ़्ट विंग हुई नहीं। तो इसलिए उसमें यह था कि Suella Braverman को लेना ज़रूरी था, इसलिए कि खाना पूरी करने के लिए, लेकिन उन्होंने एक ऐसे शख्स को लिया है जो शायद हफ़्ता दस दिन से ज़्यादा टिक ना पाए अपने पोस्ट में, और इस तरह से उन्हें बड़ी आसानी से छुटकारा मिल जाएगा Suella Braverman से।
पर परवेज साहब परवेज साहब इसमें ऑपोजिशन ने ये भी कहा ये एक एक्चुअली इंटरेस्टिंग है क्योंकि उन्होंने ये अटैक किया था Rishi Sunak पर जब उन्होंने कहा कि he has signed a deal with the devil कि उन्हें Suella Braverman और उनके जितने भी बाकी एमपीज हैं उनका सपोर्ट चाहिए था ताकि गवर्नमेंट ऑफ़ यूनिटी जो Rishi Sunak कह रहे हैं वो गवर्नमेंट ऑफ़ यूनिटी नज़र आए तो he signed a deal with the devil.
एक एक मुझे मौका लगा तो एक छोटी सी कहानी और सुनाता चलूँ भारतीय राजनीति के संदर्भ में।
अरे साहब, हम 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 तो इस मनुष्य योनि में आए इसलिए हैं क्योंकि यहाँ कहानियाँ सुनने का और सुनाने का सुख है।
अच्छा ठीक है, ऐसा है कि मशहूर पत्रकार और हम जिनको एक जमाने एक जमाने में कि मैं बात कर रहा हूँ, कभी आदर्श मानते थे, ज़बरदस्त पत्रकार एम जे अकबर, ठीक है ना?
सुनाइए।
एम जे अकबर बहुत ज़बरदस्त इंसाइसिव चीज़ें लिखते थे, क्या खूबसूरत लिखते थे उस जमाने में। और बहरहाल उन्होंने कहीं एक किसी चीज़ की एनालिसिस की थी, एक भारतीय राजनीतिज्ञ नाम मैं उनका नहीं लूँगा, लेकिन ये कि वो अगर आपके साथ हैं तो भी जख्म है, और अगर आपके साथ नहीं है, बाहर है तो बहुत बड़े जख्म। अच्छा, उस पे उन्होंने कुछ एनालॉजी इसी तरह से की थी कि पिसिंग कैमल, कि अब वो जो है, अब मैं उसको हिंदी में अनुवाद नहीं कर पाऊँगा, मेरे लिए बड़ा मुश्किल होगा, आप जोखिम उठाइएगा इसका, कि वो ये है कि एक जो पिसिंग कैमल है उसको आप टेंट के अंदर रखेंगे तो टेंट से बाहर की तरफ़ रुख करेगा, लेकिन ये कि टेंट से अगर आप बाहर कर देंगे तो वो टेंट की तरफ़ रुख करके वो काम करेगा जो आप नहीं चाहते। तो राजनीति में बहुत बार ऐसा होता है कि ऐसे लोगों को आप अपने साथ शामिल कर लेते हैं कि भाई ये जख्म आदमी है, ये आगे जाके बहुत मुश्किलें पैदा करेगा, इसको एक तरफ़ छोटी सी पोस्ट वोस्ट दे दो, मेंबर ऑफ़ Parliament बना दो या कोई एक आध डिपार्टमेंट वगैरह थमा दो, तो ये शांत रहेगा, बाहर जाके ये हमें बहुत जलील करेगा।
मैं मैं परवेज साहब, मैं इससे पहले कि मैं आपकी कहीं अंग्रेज़ी की कहावत के तर्जुमे में जाऊँ, मैं उस व्यक्ति के बारे में गेस करना चाहता हूँ।
Guess करिए गेस करो Saurabh.
मेरा पहला गेस है subramanian
कर लीजिए।
Yes.
Swamy.
अरे आपने बिल्कुल सही कह दिया।
मैं I was, I was thinking the same thing.
<laughs> ये उन्हीं के बारे में कहा गया था बाकायदगी से, इसलिए कि वो कभी जनता पार्टी में मतलब, और मैं आज भी ये समझता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी ने बहुत ही इंटेलिजेंट ये काम किया उनको, कि उनको अपने फोल्ड के अंदर, टेंट के अंदर ले आए हैं।
Dr. Swami.
अब आपने उसमें देखा बीच बीच में उनकी ट्वीट और आप सब देख लेते हैं, वो कुछ भी लिख देते हैं, लेकिन ये कि वो इग्नोर कर देती है पार्टी उसको कि ठीक है, अगर ये आदमी, देखिए subramanian swamy ने बहुत डिलीवर किया भारतीय जनता पार्टी के लिए और आरएसएस के लिए भी, इसको नहीं भूलना चाहिए। लोग, मैं उनको अंडरमाइन नहीं कर रहा हूँ, ना अंडर एस्टिमेट कर रहा हूँ, बल्कि वो कमाल के आदमी हैं, इसलिए कि जो मिसेस सोनिया गांधी का मामला है, नेशनल हेराल्ड का मामला है, वो और जो सेतु वाला मामला है।
जयललिता परवेज साहब, जयललिता घबरा जाती थी अगर आ, उनकी टीम उनके पास जाके कहती थी कि subramanian swamy ने आपके बारे में कुछ लिखा है तो उनका दिन खराब हो जाता था, क्योंकि अगर किसी ने जयललिता को जेल में डालने का काम किया तो डॉक्टर स्वामी थे।
जी जी। जी। <laughs> हाँ। हाँ। तो Suella Braverman को अभी फ़िलहाल आप ये समझ लीजिए subramanian swamy है।
<laughs> नहीं नहीं, आप या तो उसे, उसे ओवर एस्टिमेट कर रहे हैं या अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं। <laughs>